फ्रेंड्स, आज के इस टॉपिक में हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट के आए एक बड़े फैसले के ऊपर, जिसमें शादी से बाहर संबंध बनाना अब अपराध नहीं रह गया है, यानी कि आईपीसी की धारा 497 को अब ख़त्म कर दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट के इस बड़े फैसले को जानते हैं 10 पॉइंट में। सुप्रीम कोर्ट ने अडल्ट्री संबंधी कानून धारा 497 को खारिज कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने इस फैसले के बाद अब अडल्ट्री अपराध नहीं रह गया है। अडल्ट्री कानून के अंदर जो सज़ा देने का प्रोविज़न किया गया था, उसकी संवैधानिक वैधता के मामले में 27 सितंबर 2018 को फैसला सुनाते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि संविधान की खूबसूरती यही है कि उसमें मेरा, मैं और तुम सभी शामिल हों। महिलाओं के साथ असमान व्यवहार करने वाला कोई भी प्रोविज़न संविधान में नहीं है। न्यायमूर्ति मिश्रा, न्यायमूर्ति ए एम खनविलकर, न्यायमूर्ति आर एफ नरीमन, न्यायमूर्ति डॉक्टर वी आई चंद्रचूड़ और न्यायमूर्ति इंदु मल्होत्रा की पीठ ने कहा कि अडल्ट्री के संबंध में भारतीय दंड संहिता की धारा 497 असंवैधानिक है। चलिए जानते हैं इस फैसले की 10 अहम बातें। पहला ये कि हम विवाह के खिलाफ अपराध के मामले में दंड का प्रोविज़न करने वाली भारतीय दंड संहिता की धारा 497 और सीआरपीसी की धारा 198 को असंवैधानिक घोषित करते हैं। सीआरपीसी की धारा 198 टू ये कहती है कि धारा 497 के तहत किए गए अपराध के मामले में पति ही शिकायत कर सकता है। दूसरी खास बात ये कि सीजेआई ने ये कहा कि अब ये कहने का टाइम आ गया है कि पति महिला का मालिक नहीं है, ये पूरी तरह से निजता का मामला है। तीसरा पॉइंट ये कि सीजेआई ने ये कहा कि जो व्यभिचार यानी कि अडल्ट्री है वो कोई आपराधिक काम नहीं है। व्यभिचार तलाक लेने का आधार हो सकता है, शादी के बाहर संबंध बनाना अपराध नहीं हो सकता। चौथा पॉइंट ये कि चीन, जापान और ऑस्ट्रेलिया देशों में भी व्यभिचार अपराध नहीं माना गया है। पांचवा पॉइंट ये कि अडल्ट्री अपराध नहीं हो सकता, अडल्ट्री कानून पूरी तरह से असंवैधानिक है। छठा पॉइंट ये कि सुप्रीम कोर्ट के पांच न्यायाधीशों की संविधान पीठ ने पूरी तरह से सर्वसम्मति से इस धारा को निरस्त कर दिया है। सातवां पॉइंट ये कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कहा कि अडल्ट्री अपराध नहीं होगा, लेकिन अगर पत्नी अपने जीवन इतिहास में अडल्ट्री के कारण खुदकुशी करती है तो सबूत पेश करने के बाद इसमें सबूत के लिए उकसाने का मामला भी चलाया जा सकता है। आठवां पॉइंट ये कि इसमें महिला की गरिमा सबसे ऊपर है। नौवां पॉइंट ये कि धारा 497 पुरुष को मनमाने अधिकार देने वाली है। प्रधान न्यायाधीश ने कहा समानता संविधान का मापदंड है। दसवां पॉइंट ये कि कोर्ट ने ये कहा संभव है कि अडल्ट्री खराब शादी का कारण नहीं हो, बल्कि ये ज़्यादा संभव है कि शादी में असंतोष होने के कारण ही अडल्ट्री किया जाता हो।
भारतीय दंड संहिता की धारा 497 के अनुसार अगर कोई पुरुष ये जानते हुए भी कि महिला किसी दूसरे व्यक्ति की पत्नी है और उस व्यक्ति की सहमति या फिर मिली भगत के बगैर ही महिला के साथ यौन संबंध बनाता है तो वो इस धारा के अंतर्गत अपराधी होगा। ये बलात्कार के अपराध की श्रेणी में नहीं आएगा। इस अपराध के लिए पुरुष को पाँच साल की कैद और जुर्माने दोनों की सज़ा का प्रोविज़न किया गया था, जो कि अब पूरी तरह से ख़त्म कर दिया गया है। तो फ्रेंड्स, ये था आज का हमारा वीडियो धारा 497 के निरस्त होने सुप्रीम कोर्ट के फैसले के 10 अहम बातों पर। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक करिए, शेयर करिए और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दिए गए बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करिए। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक।